नमस्कार, स्वागत है आप सभी दोस्तों का। मैं हूं Mukesh Jani. एक चमत्कारी उपाय, सभी समस्या का अंत। एक चमत्कारी उपाय, सभी समस्या का अंत। दोस्तों, ये है आज का विषय, ये है आज का सब्जेक्ट। हर दिन की तरह आज भी अपने जीवन से जुड़ी समस्या और समस्या का उपाय लेकर आपके सामने उपस्थित हो गया हूँ। पहले तो दोस्तों, आज जो भाई बहन का जन्मदिन है, सभी भाई बहनों को जन्मदिन की शुभकामना, शुभेच्छा। खुश रहे, प्रसन्न रहे, ईश्वर की कृपा दृष्टि आप सभी के ऊपर बनी रहे। दोस्तों, मैं दो तीन बात बार बार मेरे सभी वीडियोस में दोहराता हूँ कि हमारी इस सृष्टि के ऊपर कोई भी इंसान ऐसा नहीं है कि जिसके जीवन में समस्याएं ना हो, परेशानी ना हो, मुश्किलें ना आती हो, बाधाएं ना आती हो। कोई भी इंसान ऐसा नहीं है और कोई भी समस्या ऐसी नहीं है कि जो समस्या का समाधान ना हो। समस्या कितनी बड़ी क्यों ना हो, बस ज़रूरत है समाधान की। हाँ दोस्तों, बात से भटक जाने से पहले देख लेते हैं आज का उपाय। आपके जीवन में बार बार समस्याएं आती हैं, आपके हर काम में बाधाएं आ रही है, आप इन सभी वजह से परेशान रहते हैं। दोस्तों, आज आपको मैं एक छोटा उपाय देता हूँ। पूरी श्रद्धा, विश्वास और आस्था के साथ आप ये उपाय करें। दोस्तों, एक रिक्वेस्ट आपसे करता हूँ कि अगर आप पहली बार मेरे वीडियोस देख रहे हैं, मेरी चैनल पे आप पहली बार आए हैं, तो प्लीज़ आप मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं ऐसे छोटे-छोटे प्रयोग हर दिन शेयर करता ही रहता हूँ।
दोस्तों, अगर आप मिडिल क्लास से हैं या तो मिडिल क्लास के नीचे के परिवार में से आते हैं तो ये चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लें। मेरे एक भी उपाय में मैं आपको फिजूल का कोई खर्च नहीं करवाता हूँ। आप घर बैठे आपकी समस्या हल कर सकते हैं, आपकी समस्या का समाधान आप घर बैठे कर सकते हैं। हाँ दोस्तों, आपके काम में रुकावटें आ रही है, आप परेशान रहते हैं, आपके जीवन में बार बार समस्याएं आ रही है, एक छोटा उपाय, ये उपाय करेंगे आप शनिवार के दिन। आपको लेना है सात लौंग, पूरे सात लौंग, सात काली मिर्च के दाने, लौंग टूटे हुए नहीं होने चाहिए, सात काली मिर्च के दाने, एक पूड़ी बनानी है कागज़ में। शनिवार की रात को आप ये पूड़ी आपके तकिए के नीचे रख देंगे। रविवार की सुबह सूर्योदय से पहले शनिवार की रात को आपने पूड़ी आपके तकिए के नीचे रख दी। रविवार के दिन सूर्योदय से पहले एक लोहे की कटोरी लीजिए, चार पांच कपूर की गोटी रखें लोहे की कटोरी में। दोस्तों, उपाय पूरा नहीं हुआ है, उपाय को पूरा देखें, उपाय को पूरा समझे। लोहे की कटोरी में एक कपूर की गोटी जलाए। जब कपूर जल जलने लगे तब एक एक करके सात लौंग और एक एक करके सात काली मिर्च के दाने अंदर रखते जाइए। जब तक लौंग और काली मिर्च जल न जाए तब तक आप दूसरी कपूर की गोटी रखेंगे। फिर भी नहीं जला है पूरा तो तीसरी कपूर की गोटी रखेंगे। जब पूरे लौंग और काली मिर्च जल जाए बाद में वो भस्म को आप नाली में बहा दीजिए। कटोरी को साफ कर लीजिए। कटोरी लोहे की लेनी है, आप तेल और घी का प्रयोग नहीं करेंगे जलाने में, जलाने में कपूर का ही प्रयोग करेंगे। जब पूरा सब जल जाए तब ये सब आप नाली में बहा दीजिए। रविवार के दिन 500 ग्राम काली राई लीजिए, 500 ग्राम काली राई लेनी है रविवार के दिन। साथ में पाँच रुपये का एक सिक्का काले कपड़े में 500 ग्राम राई बांधेंगे, अंदर एक पाँच रुपये का सिक्का रखेंगे। ये पोटली आप शिव मंदिर में जाके छोड़ाए। ये उपाय करेंगे आप हर शनिवार की रात को काली राई का दान करेंगे शिव मंदिर में रविवार के दिन। दोस्तों, उपाय आप बरोबर समझ गए होंगे। ये उपाय आप लगातार करते जाइए, आपके जीवन में आ रही सभी समस्या, सभी मुश्किलें, सभी परेशानी, सभी बाधाएं दूर हो जाएगी। ज़रूरत है श्रद्धा, विश्वास और आस्था की। बस दोस्तों, आज इतना ही। वीडियो के अंत तक आप सभी मेरे साथ बने रहे। आप सभी दोस्तों का शुक्रिया, धन्यवाद। वंदे मातरम।